आप देख रहे हैं दखल न्यूज अदालत से डेफ वर्रिंग जारी होने के बाद निर्भ्या कांड के दोशियों के पास अब महज 14 दिन का समय है इस दोरान वे क्योरेटिव पिटिशन दाखिल कर सकते हैं हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट इसे खारिश कर दे लेके न आब वे और ज्यादा समय नहीं ले सकेंगे उन्हें जो कुछ करना है इन चौधा दिन में करना है निर्भिया के वकील के मुताबिक दोशियों के पास अब दया याचि का दायर करने का विकल्प खत्म हो चुका है क्योंकि तिहार जेल प्रशाशन ने पिछले दिनों पूछा था तो इन्होंने इनकार कर दिया था यदि दया याचि का दाखिल होती है तो राश्टपती को 22 जनवरी से पहले इस पर फैसला करना होगा और यदि राश्टपती के पास से विलम होता है तो 22 जनवरी की तारिक टल सकती है निर्भिया के पिता बदरीन नात सिंग ने कहा कि हमने इंसाफ के लिए बहुत लंबा सफरते किया है लेकिन खुशी है कि आखिरकार फैसला आ गया हमें ये भी एहसास हुआ कि हमारे कानून में कैसी कैसी कमिया है बिल्कूल बिल्कूल क्योंकि इस वीच तिहार जेल में हल्चल तेज हो गई है दोशियों को कड़ी निगरानी में रखा गया है हाला कि तिहार जेल में चारों दोशियों को फासी देने की तैयारी पूरी कर ली है यहां एक चबूत्रा बनाये गया है जहां चारों को एक साथ फासी दी जा सकती है फासी के फंदे बुलवाय जा चुके हैं और जलात का बंदोबस भी कर लिया गया है जिनने जबरन सरवर रूम में खुसने और सुरक्षा कर्मियों को उनकी ड्यूटी से रोकने और बचसलूकी का आरूप लगाया था इसी शिकायत के अधार पर आईशी घोश के खिलाफ F.I.R. दर्च की गई है लेकिन हैरानी की बात यह है कि ये दोनों F.I.R. महज पांच मिनिट के अंदर दर्च ठीपें हॉस्टल फीस के खिलाब G.N.U. में लंबे समय से अंदोलन चल रहा था इसी बीच रजिस्टेशन का वक्त आ गया और G.N.U. प्रशाशन ने एक से पांच जनवरी के बीच नए सत्त्र के लिए रजिस्टेशन कराने का फैसला लिया लेफ्ट विंग से जुड़े चात्र संविठन इस पैसले का विरोध करते रहे और प्रशाशन पर हॉस्टल फीस बापसी का दवाब बनाने रगे इसी करम में चात्र युनिवर्स्टी के सर्वर रूम तक पहुच गये जिन्यू प्रशाशन ने पुलिस को दी गई शिकायत में आरोप लगाया है एड्मिन ब्लॉक के नस्दीक सर्वर रूम में चात्र जबरन खुशे वहां की भिशली सप्लाई कार्ड दी और सर्वर को बंद कर दिया क्या इसके अलावा शिकायत में आरोप लगाया है कि जब गाड ने चात्रों को रोकने की कोशिश की तो उनके साथ भी मार पीट की गई शिकायत में कई छात्रों के नाम के साज जेनियू छात्रसंग अध्धक्ष आईशी घोष का भी नाम दिया गया जिसके बाद उनके खिलाफ एफाया दर्च की गई जेनियू में रविवार शाम नगापोश लोगों ने हॉस्टल में घुसकर ना सिर्फ तोरफोर की बलकी छात्रों और टीचर्स को भी पीटा इस अहमले में आईशी घोष भी जखनी हुई बताय जा रहा है लेफ्ट विंग के छात्रों ने ही इस घटना को अंजान दिया है बेसहरा गौवंश को सुरक्षित और संरक्षित करने के लिए कमलनास सरकार भले ही बड़ी बड़ी खोशनाय कर रही हुई लेकिन अव्यवस्था और आराजक्ता के आलम में मवेश्यों का जीवन संकट में है भुपाल में मंत्राले बल्लभवन से बैट कर सरकार आप कुछ भी कह लें अपने बचन पूरा करने पर खुद अपनी पीट थपथपा लें मगर आपकी सरकार का जुबानी जमा खर्च जमीन पर आकर दम तोड़ देता है आपके राज में गाए बैल अकाल ही काल के गाल में समा रहे हैं कमलनाजी आपकी सरकार ने रीवा में गायों का ऐसा संरक्षन किया कि वहाँ आए दिन मवेश्यों के मौत हो रही है ये द्रश इतने विचलित करने वाले हैं कि हम आपको दिखा भी नहीं सकते त्योथर तहसील के बस्साहट गाओं के कांजी हाउस में बहत्तर गाए बैलों ने आपके वादों की तरहा तडफ तडफ के दम तोड़ दिया है ये इन गायों की नहीं आपके लिजलिजे सिस्टम की मौत है यहाँ बे सहरा मवेश्यों के लिए बाड़े का निर्मार किया गया था हाल ही में खराब हुए मौसम और हुई बारिश के चलते गायों के बाड़े में पानी भर गया वहीं चारा भूसान मिलने के कारण मवेशी भूग से बाड़े में दम तोड रहे थे आपके प्रशाशन को इन गायों की मौत की खबर तब लगी जब बाड़े में मौत मवेशियों से बद्बू आने लगी इसके लिए सासन प्रसासन में जो नियम निरधारित होंगे और इसकी बात सासन के पास जाएगी और हमसे जो बन पड़ेगा हम सहयोग करेंगे ऐसे लोगों के साथ में रहने का तो कोई प्रस्म ही नहीं उठता है अब वो आये रहे अपना उन्होंने बयान दिया हमारी उनसे बात नहीं हो पाई है मैं कलेकटर साहर सी सम्मंद में बात करूँगा और जैसे ही मुझे ये घटना मिली मैं भागा भाग चला आया यहाँ बात नहीं हो पाई मैं कलेकटर साहर से इस सम्मंद में बात करके उसके बाद ही कुछ आप से कुछ कह सकता हूँ मुख्यमंत्री जी गाय की इतनी दुर्दशा तो पहले कभी नहीं हुई आप से लोगों ने जितनी उमीदे की थी वो एक साल में ही भूकी गायों की तरहा तूटने लगी है जाहिर है जब एक साथ इतनी बड़ी संख्या में गाये भूक से मरेंगी तो लोग आपके सिस्टम से नाराज भी होंगे एक साथ मवेश्यों की इतनी तादात में हुई मौत के बाद उन्हें दफनाने के लिए भी मशीनरी का सहारा लेना पड़ा मवेश्यों को गाउं के ही एकांत इस्थान में दफनाने और बाड़े में मवेश्यों के मौत के जिमेदारों को भी सजा दी जाए पुलिस प्रशाशन ने इस मामले में सरपंच सचिव के खिलाब मामला दर्श कर लिया है इस गवन्स के साथ अगर इस तरह का त्वित्य हुआ है ते बेहत निंदनी है इस घटना में सलिप सभी व्यक्तियों के उपर गवंच की कब्रगहा बने काजी हाउस की दिवाल तोड कर जीवित मवेश्यों और साथ मृत मवेश्यों को बाहर निकाला गया ये पिछले 15 दिन से तिल तिल कर मर रहे थे इस मामले में ग्रामीर चुपी साधे हुए थे जिमेदार भी काजी हाउस में ज्छाकने तक नहीं पहुचे कीचड में सने हुए जानवरों को जैसी भी मशीन की मदद से निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन करना पड़ा दल दल बने गायों के इस बाड़े से 72 मवेश्यों के शव को बाहर निकाला गया एक विशेश जांस दल बनाकर उसकी ततकाल जांस करें जो भी दोशी पाया जाता है उनके विरुद पश्यू परूट अदिनियम और अन्न जो अदिनियम उनके प्राफधानों के अलुलूप्स ततकाल जो है उसके विरुद वैदानिक कारवई करें और इसके साथ-साथ सबी कलेक्टर्स को निर्देशित किया है कि वे अपने एक छेतर में जितनी भी गौशाला हैं उन सब का आकस्पिक लूप से दल बना कर निर्चन करें और भविष में इस तरह की घटनाओं की पुनरावती नहों यह सुनिशित करें और जो भी दोशी पाया जाता उनके खिलाब सकते सकते कारवई की जाएं मुख्यमंतरी कमलाज जी ये गायों की मौत नहीं है ये आपके बादों की मौत है गायों की मौत की ये दास्तान आपके लिए एक सबक बने और आप इन बेजुबान पश्यों की रक्षा के लिए कुछ माकूल कदम उठा पाएं तो भविष में ऐसी खटनाओं को रोका जा सकता है नागरिक संशोधन कानून को लेकर गौलियार में 11 जन्वारी को भाजपा शेहर के प्रवुद्ध वर्ग के साथ पैदल मार्च करेगी इसके लिए आयजित बैठक को संबोदित करते हुए केंद्री मंतरी नरेंद्र सिंग्तोमर ने कहा कि देश हित में प्रधान मं लाने की कोशिश कर रहे हैं भाजपा कारेकरता इन ताक्तों को करारा जवाब देगी और उनके मनसूबों को भी पूरा नहीं होने देंगे पूरव केंद्रे मंतरी नरेंद्र सिंग्तोमर ने कहा कि कॉंग्रेसी नेतावा वामपंती सोच्टे थे कि भाजपा कभी धारा 370 नहीं हटा पाएगी लेकिन प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी वामिर्शा ने इसे सहजिता से हटा दिया ब्लाक मनी को बाहर लाने के लिए कॉंग्रेस के प्रधान मंतरी को सुझाव दिया था लेकिन वे केवल 54 बंद करने का साहर दिखा पाए लेकिन नरेंद्र मोदी ने तो नोड बंदी का निर्ण देश हित में होने के कारण 1000 का नोड भी प्रचलन से बाहर कर दिया आज नागरिक्ता संसोधन बिध्यक 2019 इस द्रश्टी से जो पार्टी के कारिक्रम हैं उन पार्टी के कारिक्रमों को सफल बनाने के लिए योजना पूर्वक काम करने के लिए आज भारती जन्ता पार्टी महानगर की ये बैठक थी मैं आज ग्वालियर था तो मैं इस बैठक में उपस्तित हुआ और मैं समस्ता हूँ ग्वालियर में इस विद्यक के समर्थन में बहुत अच्छा केम्पेंग चल रहा है और जो 11 तरीकों कारिक्रम किया जा रहा है नागरिकों का वह कारिक्रम भी बहुत अच्छा और सफल कारिक्रम होगा समर ने कहा आज नरेन बोधी की गिनती विश्व के नेताओं में होती है और भारत की विश्व भर में धाक है इसी से कॉंग्रेसी तथा कतित बुद्धी जी भी घबरायत हुए है और नागनिक सुन्शुधन कानूर पर ध्रम की इस्थिती उत्पन कर हिंसा भड़का रहे ह उन्होंने कारेकरताओं का आवाहन किया कि पैदल मार्च पाठी के विस्तार का कारेकरम नहीं है और ना ही पाठी को सक्रिय करने का कारेकरम है यह भारतिये ताकत के प्रगटी करण का कारेकरम है इसमें एक-एक कारेकरता अपने सामर्थ के अनुसर आ हूँती दे मौका था पूर्व केंद्रे मंत्री कॉंग्रेस नेता स्वर्गिय माधौरा सिंध्या की प्रतिमा के अनावरन का जहां सिंध्या समर्थक मंत्रियों की जुबान पर जोतिरा दिप्ति सिंध्या की हार का दर्द मंच के सामने आ गया राजस्व एवं परिवाहन मंत्री गोविन सिंग राशपूत एवं श्रम मंत्री महिंद्र सिंग सी सौधिया ने मुगावली नजर परिशत के सामने स्वर्गिये माधरौ सिंध्या की मूर्थी का नावरण किया इसके बाद जब मंत्री जंता को संबोधित कर रहे थे तो जोतिरा देते सिंध्या की हार का मामला उनके जहन में था मंत्रियों ने कहा सिंध्या की पहचान कोई आम नहीं है यह तो उनके पूर्वजों के द्वारा दी गई पहचान है इन मंत्रियों ने कहा चुनाव तो बड़े बड़े नेता भी हार जाते हैं पूरे पारसत रहापाली का अध्यास के लिए कि जुनों ने महराज के लाजबासी माधाराज शिल्दिया जी की इस सुन्दर मूर्दी का आनावान जो आजेहा हो रहा है शम मंत्री महेंद्र सिंग्सी सोधिया ने भाजपा सांसक के पी यादफ पनिशाना साधा और कहा हारना नेतिकता पर डाग नहीं होता मगर जो गुलाम जीत कराते हैं और जन्ता को ठकते हैं उनका कद उस महराज के सामने इतना सा भी नहीं होता जो बात करते हैं इंद्रा जी भी चुनाओ हारी अटल भ्यारी जी भी चुनाओ हारे मगर हारना नेतिकता पर डाग नहीं होता मगर जो गुलाम जीत के आते हैं और जन्ता को ठकते हैं उनका कद उस महराज के सामने इतना सा भी नहीं होता मद्रदेश की कमलना सरकार के कैबनेट बंतरी गोविन सिंग ने कैलाश विजवरगे को लेकर बड़ा बयान दिया है गोविन सिंग ने कहा कि बीजेपी और आरेसस की संस्कृती हिंसा फैलानी की है उन्हें बच्चपन से ही इसी बात की ट्रेनिंग दी जाती है गोविन सिंग ने कहा कि कैलाश विजवरगे अपने गिरेवान में जहांके वे पहले वरिष्ट कांग्रेसी नेता के यहां पर नौकरी करते थे इसलिए वे बताएं उनके घर में कौन सा सोने का पेड़ लगा था जिससे इतने इस सारी करोड़ों रुपे की संपत्ती खट कैलाश वरिजी को अपने पहले चेहरा देखने चाहिए गलेवान में जहांके वो कांग्रेस पार्टी के हमारे बरिष्ट के यहां नोकरी करते थे और वासन दे रहा है कि जिनके पास साइकले ने थी वो गाड़ियों घुम रहा है आप मैं कैलाश वरिजवरगे से पूछन दोएसडी के हनी ट्रैप में फसने के मामले में कहा कि लोक राज में लोक लाज भी होनी चाहिए दोएसडी का मामला जैसे ही पता चला मैंने तुरंट उन्हें मुख्य सचिफ को हटाने के आदेश दे दिये थे ऐसे लोगों का सारवजरिक तोर पर जुलूस निकालना चाह दिये मैं तो कहता हूं कि कोज को भी कड़ी कारवाई करनी चाहिए लोक राज में लोक लाज भी होना चाहिए और जब हमें सवात की जानकारी मिली और मीडिया पे समाचार पत्रों में किस तरह के दो हमारे माननी मंत्रियों के यहां ओएसडी बनके काम कर रहे हैं मैंने तत कठोर क्यारवाई न्याले को भी करना चाहिए चुनकि मामला न्याले में है और मेरा तो कहना है कि न्याले से भी मेरी प्रात्रा है यह लोगों को सारवजने की जलूशन कारना चाहिए वहीं JNU में उबद्रव के मामले में गोविन सिंग ने कहा कि बीजेपी देश के टुकड़े करना चाहती है देश की संस्थाओं पर हमला कर रही है हिंसा फैला रही है बीजेपी हिटलर के पद चिन्नों पर चलने वाली पार्टी बन कर रह रही है यह सब पीम नरेंद और प्रमोर्दुवे का नाम भी महापौर पद के लिए चर्चा में था मगर कॉंग्रेस ने उन्हें इस बार मौका नहीं दिया और राजधानी में सरवाधिक मतों से जीत कर पारशद बने एजास जेबर को अंतिम शणों में उमीदवार घोशित किया गया पारशदों के 29 पारशद भाजपा के जीत कर आये थे और 34 पारशद कॉंग्रेस के विजए हुए थे 70 पारशद वाले नगर निकम राइकपूर में महापौर पद पर भूमत के लिए 36 मतों की जरुरत थी जिनमें 7 निर्दलिय पारशदों ने कॉंग्रेस उमीदवार एजाल जेबर का सम जा रही थी महापौर पद के लिए कॉंग्रेस को मिले वोटों से साफ हो गया है कि अब सभापती भी कॉंग्रेस का ही होगा यह मदिप्रदेश के गड़रवारा की दस्वीरे हैं जहां भाजपा की ओर से स्ट्यम को मुख्मंत्री के नाम क्यापन दिया रहा है और सरकार प से आज का ग्यापन हमारा किसानों पर टेंडर एक धान खरीदी माने लेट शुरूए और उसमें परिवेहन का टेंडर लेट हुआ है तो बो पानी दोवार गिराब में दो तीन में पहले गया तो मैंने सेंट्रों के हालत देखी मेरे आंकों में आंसु आए किसानों बहुत नॉम्बर में हम लोगों की जमाने में हमरी सरकार में नॉम्बर में खरीदी पूरी हो जाती है लेकिन अब जनबरी लगने का ये खरीदी पूरी नहीं हुई है तो किसानों को एक एक दाना खरीदा जाए और जो खराब हुआ है और जो खराब हुआ है वो धान भी खरीदी बाजपानेत्री साद्ना स्थापक का कहना है कि बारिश से किसान की फसल बरबाद हुई अब किसान उस फसल का क्या करे कहा लेकर जाए प्रिशाशन को चिताते हुए भाजबा नेत्री ने कहा कि अगर किसानों के साथ लापरवाही बढ़ती गई तो आगे बड़ा आंदूरत किया जाएगा किसान लगातार वैसे ही धान खरीदी बहुत देर से शुरू हुई उसके बाद धान खरीदी का पूरा सिस्टम इनका खराब है पैसा नहीं मिल रहा है और धान गीली हो रही है मौसम में तो इसके रख रखाओ के लिए दूसरा यूरिया नहीं मिल रहा है लोगों को समय पर और धान का पैसा भी समय पर नहीं आ रहा है C.A. के समर्थन में कलेक्टरिट पहुंचे सभी नेताओं ने जन्सभा को संभोधित किया और राष्टपती के नाम S.D.M. को ग्यापन सभा बारती जन्ता पार्टी के जिलाद ध्यक्ष वीरेंद्र गोयल ने कहा कि कॉंग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं है केंद्र की सरकार अच्छा कारे कर रही है उसको बदनाम करने के लिए C.A. का मुद्दा जन्ता के बीच कॉंग्रेस द्वारा गलत धंग से उच्छाला जा रहा है जन्ता इनके बहकावे में ना आए चिंग्रॉली जिले के मौर्वा में 14 साल के नावालिक लड़के ने 13 साल के नावालिक लड़की को बंधग बनाकर उसके साथ लगाता तुष कर्म किया ग्रामीर अंचल में शिक्षा की कमी और जागरुकता के आभाव में बालिकाओं से शोशा का मामला सामने आता रहता है जनकर यनुसार नावालिक लड़की की जग मौर्वा निवासी एक यूवक्स से दोस्ती हुई थी लड़के ने धोके से लड़की को अपने घर बुला कर उसे बंधग बना लिया और 24 घंटे में कई बार उसके साथ दुष कर्म किया इस दोरान लड़की के परिजन अपनी बच्ची को खोशते हुए ठाने जा पहुचे किसी तरहां आरोपी के चंगुल से छूट कर किशोरी अपने परिजनों के पास गई और आप भीती बताई तो परिजनों ने इसकी शिकायत थाने में की फीडिता की शिकायत पर मारपेट, थमकाने और बलात कार करने जैसी कई धाराओं के तहट अपराद दर्ज कर लिया गया है इस पीच आरोपी युवक भागनी की फिराख में था जिसे रेलवे स्टेशन से गिरफतार कर लिया गया आरोपी युवक को पास कोएक्ट के तहार हिरासत मिले लिया है शतरपूर के हरपालपूर रेलवे स्टेशन पर बारिश की वज़ा से गिले हुए यूरिया की जाँच करने कृशी विवाग की टेम मौके पर पहुची और गिले यूरिया के सैंपल भरे तीन दिन पूर्वर रेलवे के माध्यम से 2200 मेट्रिक टैं यूरिया आया था लेकिन लापरवाही की वज़ा से ये यूरिया बारिश में गिला हो गया इसी लापरवाही की जाँच कृशी विवाग की टीम ने की तो यही गिला यूरिया खिसानों को बाटा जाएगा विक्त्री परोड ने आ सकते हैं कि पिसान की आ सकता होती है चटका बस्ती स्थित अंग्रेजी शराब दुकान पर कट्टे के नोग पर डेल लाख रुपे लूटने वाले दो लुटेरों में एक को मोरवा पुलिस ने गरफतार किया है इस पंकत साहू नाम के लुटेरे के पास से बाइक वा कट्टा और कार्तूस जब्त किये गए हैं गटना में शामिल दूसरे लुटेरे पवन तिवारी की तलाश जारी है आरोपी पवन इतना शातिर अपरादी है जिसके खिलाफ कई ठानों में हत्या का प्रयास लूट जकैती के गंभीर मावले दर्ज है लूट का मावला है उसमें हमने विद्री समध कारवाई की लिए है मावला अंड़ा इन्वेस्टिगेशन है इन्वेस्टिगेशन में जो भी साक्षात है जिनके विरुद में आते हैं उनकी विद्री समध कारवाई करना है पीकमगर में वैशे माहसभा ने राजेंद्र पार्क से एक मार्ज निकालते हुए मुख्रमंत्री के नांत कलेक्टर को एक ग्यापन दिया जिसमें अप्रेल महिने से आंगनबाडी केंद्रों में बच्चों को अंडा वित्र किये जाने का विरूद किया गया है महासभा ने कलेक्टर को दिये ग्यापन में बताया है आंगन बाडियों में नौने हालों को अंडा वित्रण का गारेकरम भारतिये सनातन संस्कृति के खिलाफ है इससे लोगों की सामाजिक और धार्मेक भावना आहत होती है लोगों ने मासाहार को लेकर गलत धारना पैदा होती है पिछली शिवरा सरकार में भी आंगन बाडियों में अंडा वित्रण करने की योजना बनाई थी लेकिन महासाभा के विरोध फल्सरूप सरकार को अपना निर्ने वापस लिना पढ़ा था उसके विरोध में हम लोगों ने यह प्रजर्शन जारी किया है यह हमारी भारती संस्क्रती के बिलकुत विरुध है हम इसका पुर्जोर विरोध करते हैं और सभी अहिंसफ प्रेमियों से यह आग्रह करते हैं कि हमें जादा से जादा संख्या में इसका साथ दें यह भारती संस्क्रती के खिलाब है अंडा का, अल्टरनेट, गाय का दूद और सोया बीन, प्रोटी, मूफली यह सब प्रोटी, केश्यम, मिन्टर्स, सब मिलते हैं इसके बदले में इसका हम विरोज करते हैं वेश फेडरेशन और महिला परिशन की द्वारा मैं सभी लोगों से आगरह करती हूँ कि इसका इस विरोज में हम लोगों को जादा से जादा समर्ठन दे सरवई धाना के महुबा रोट पर अपने घर के बाहर सो रहे सो डायल को जैसे ही इस घटना की जानकारी लगी तो घायल अवस्था में कामता प्रसाद गुपता को नजदी की उत्तर प्रदेश के बांदा जिला अस्पताल में भेजा गया जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई गटना इस्ताल पर जगा जगा मृतक का खून पड़ा था जिसे देखकर ऐसा लगा था कि जैसे मृतक ने हत्यारों से संगश किया हो पोलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है इसमें चोगन बर्सी है कामता प्रसाद गुपता जी उनकी मर्डर की गटना हुई है उसमें घर के सामने सो रही थे उसमें किसी ने इनके सेर पर बार किया है उसे मृत्ती हुई है पोलिस मौक के बर है और जो आवसा करवाई की जा रही है बारतिये 900 साल पहले स्टाइलेश चपले पहनते थे बारतिये लोगों के प्राचीन डिजाइन अब कई कंपनिया बेच रही है कई बार अग्यानता में लोगों को यह कहते हुए सुनते होंगे कि आज विग्यान ने बहुत तरक्की कर ली है हम नए फैशन को अपनाते हैं अगर सच यह है कि आज भी हम प्राचीन काल के लोगों से ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाए हैं आज भी हम वैसे ही सैंडल और चपल पहन रहे हैं जो 900 साल पहले भारतिये पहना करते थे ट्विटर पर इस बारे में जोर शोर से चर्चा है ट्विटर पर अपनी बात को साबित करने के लिए वी गोपालन उन्हें सेक्डों साल पुराने एक भारतिये मंदिर की तस्वीर भी साजा की है आप भी इन तस्वीरों को देखकर हैरत में पढ़ जाएंगे इसमें साफ देखा जा सकता है कि आज के समय में हम बड़े ब्रैंड्स की जो चपल पहनते हैं उसका डिजाइन वैसा ही है जैसा पराचीन भारतिये पहना करते थे ट्विटर यूजर वी गोपालन ने तमलनाजू के एक प्राचीन मंदिर की तस्वीरों को शियर किया है इसमें देखा जा सकता है कि 900 साल पुरानी मूर्तियों में भारतिये जैसी सैंडल पहनते थे वैसे ही आज की कई कमपनिया बनाती हैं इन तस्वीरों के साथ गोपालन ने लिखा है कि सद्यों पहले प्राचीन भारतिये पुरुष बहुत फ्राचनेबल थे वे 1000 साल पहले से सैंडल पहन रहे हैं बही मॉडल जो बाटा इंडिया आज बेशता है इस ट्विट पर कई लोगों ने दूसरे भारतिये प्राचीन मंदिरों की तस्वीरों को भी शेयर किया है और लिखा है कि प्राचीन काल पे भारतिये महिला भी हील वाली सैंडल पहनती थी एक टिटर यूजर ने काची के काली सनाथर मंदिर की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा कि 1400 साल पहले महिला हिल्स पहनती थी ये तस्वीरे हमारे गौरफचाली इतिहास का जीता जाता प्रमार है तमाम सब भिताएं जब जन्म ले भी नहीं पाई थी तब द्वापर और त्रेता में राम और कृष्ण के समय हमारे सैनानी जूते चपल या सिर्फ रत का ही इस्तमाल नहीं करते थे वे आज जैसे आधुनिक समाज में थे उनके पास अगने अस्त्र यानी मिसाइलें और शांदार एवियेशन सिस्टम था हवाई जाहाज का दुनिया में सबसे पहला उधारंड राम के जमाने से ही सामने आया था तब रामान और उसके बाद राम और फिर बिभीशन ने पुश्पक विमान का उपियों किया था संगीत की स्वदलहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने था चंबल के पीढ़ों से नकसलवादियों के गड़ था जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकदंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्टीती से कूट मीती ता दखन नियूद आपके हते आप देख रहे हैं दखन नियूद